नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है YouTube channel D garden में। तो दोस्तों, जैसा कि आप सभी जानते हैं, काफ़ी लंबे समय से देश के पहाड़ी मैदानी मध्य पूर्वी राज्यों में मानसून कमज़ोर बना हुआ था और जिससे यहाँ पर बारिश नहीं हो पा रही थी। लेकिन अगले 24 घंटों के दौरान से, यानी कि 22 जुलाई से देश के पहाड़ी मैदानी मध्य पूर्वी राज्यों में मानसून एक्टिव होने जा रहा है, जिससे देश के पहाड़ी मैदानी मध्य पूर्वी राज्यों में कल से, यानी कि 22 जुलाई से बारिश की गतिविधियाँ शुरू हो जाएँगी और ये बारिश की गतिविधियाँ लंबे समय तक देश के पहाड़ी मैदानी मध्य पूर्वी राज्यों में बनी रहेंगी। हालाँकि लगातार तो बारिश नहीं होगी, लेकिन 22 जुलाई से शुरू होकर के बारिश की गतिविधियाँ लगभग 29-30 जुलाई तक देश के पहाड़ी मैदानी मध्य पूर्वी राज्यों में बनी रहेंगी। ऐसी संभावनाएँ फिलहाल दिखाई दे रही हैं, क्योंकि इस समय जो वेदर सिस्टम है या लो प्रेशर सिस्टम है, वह इस समय उड़ीसा के ऊपर बना हुआ है और अपनी ओर को अरब सागर से और बंगाल की खाड़ी से काफ़ी मॉइस्चर या काफ़ी नमीदार हवाएँ तेज़ी के साथ में खींच रहा है, जिससे आप देख सकते हैं काफ़ी नमीदार हवाएँ इस समय पश्चिम बंगाल, झारखंड, बिहार और पूर्वी उत्तर प्रदेश के ऊपर से होकर के मध्य प्रदेश और छत्तीसगढ़ तक पहुँच रही है। हालाँकि अगले 24 घंटों के दौरान तक जैसे यह वेदर सिस्टम छत्तीसगढ़ के उत्तरी मध्य भागों के साथ साथ मध्य प्रदेश के ऊपर से होकर के गुजरात की ओर बढ़ेगा, तो गुजरात के साथ साथ मध्य प्रदेश और छत्तीसगढ़ के तो मध्य उत्तरी भागों में अच्छी तेज भारी बारिश होने की संभावनाएं बन जाएंगी। लेकिन इस समय जो है नमीदार हवाएं बंगाल की खाड़ी से पश्चिम बंगाल, झारखंड और बिहार, पूर्वी उत्तर प्रदेश के ऊपर से होकर के मध्य प्रदेश और छत्तीसगढ़ तक पहुंच रही है। जैसे ये वेदर सिस्टम थोड़ा सा आगे की ओर बढ़ेगा तो ये सारी की सारी नमीदार हवाएं देखिए कुछ इस तरीके से उत्तर प्रदेश के ऊपर से होकर के मैदानी और पहाड़ी राज्यों तक पहुंचना शुरू हो जाएगी, जिससे देश के पहाड़ी और मैदानी राज्यों में भी अगले 24 घंटों के दौरान से बादल बनने शुरू हो जाएंगे और बारिश होने की संभावनाएं बन जाएंगी। और ये बादल और बारिश की संभावनाएं देश के पहाड़ी, मैदानी, मध्य पूर्वी राज्यों में लंबे समय तक बनी रहेंगी, क्योंकि दोस्तों यह वेदर सिस्टम तो अगले 24 घंटों के दौरान तक गुजरात के दक्षिणी पश्चिमी भागों पर पहुंच जाएगा और कई दिनों तक यहीं पर बना रहेगा, जिससे बंगाल की खाड़ी से भी और अरब सागर से भी काफ़ी मॉइस्चर देश के पहाड़ी मैदानी राज्य पर पहुंचता रहेगा। लेकिन इसके अलावा भी एक नया वेदर सिस्टम धीरे धीरे देश के मध्य राज्यों पर पहुंचेगा और उसके बाद में फिर दूसरा वेदर सिस्टम इस तरीके से लगभग 29-30 जुलाई तक देश के पहाड़ी, मैदानी, मध्य पूर्वी राज्यों में मौसम एक्टिव बना रहेगा और बारिश होने की संभावनाएं बनी रहेंगी। हालांकि देखिए लगातार तो बारिश नहीं होगी, लेकिन रुक रुक करके अलग अलग स्थानों पर हल्की मध्यम व कुछ भागों में तेज बारिश होने की संभावनाएं 22 जुलाई से शुरू होकर के लगभग 29-30 जुलाई तक बनी रहेंगी, ऐसी संभावनाएं दिखाई दे रही हैं। और आइए अब थोड़ा सा जान लेते हैं अगले 24 घंटों के मौसम का पूर्वानुमान कि 22 जुलाई में देश के पहाड़ी राज्यों से लगा करके मैदानी, मध्य और पूर्वी राज्यों के किन किन भागों में हल्की, मध्यम व तेज भारी बारिश होने की संभावनाएं बन रहेंगी। तो शुरुआत करते हैं देश के पहाड़ी और मैदानी राज्यों से। तो दोस्तों जम्मू कश्मीर में तो कल ज़्यादा अच्छी बारिश की संभावनाएं नहीं रहेंगी, केवल हल्की मध्यम बारिश हो सकती है कुछ ही भागों में। लेकिन हिमाचल प्रदेश और उत्तराखंड के काफ़ी भागों में हल्की मध्यम व कुछ भागों में अच्छी तेज बारिश होने की संभावनाएं बनेंगी। इसके अलावा मैदानी राज्यों की बात करें तो देखिए पंजाब, हरियाणा, एनसीआर, दिल्ली के काफ़ी भागों में अगले 24 घंटों के दौरान बादल छाए रहेंगे। बारिश की बात करें तो पंजाब के पठानकोट, गुरदासपुर, होशियारपुर, अमृतसर, तरनतारन, फिरोजपुर, फरीदकोट, मोगा, भटिंडा, संगरूर, मनसा, पटियाला, फतेहाबाद, रूपनगर, लुधियाना, जालंधर, होशियारपुर, इन सभी जिलों के ज़्यादातर भागों में हल्की या हल्की से मध्यम बारिश होने की संभावना बनी रहेंगी। हरियाणा के भी उत्तरी भागों के साथ साथ पंचकुला, चंडीगढ़, यमुनानगर, अंबाला, कुरुक्षेत्र, कैथल, जींद, हिसार, फतेहाबाद, भिवानी, महेंद्रगढ़, रेवाड़ी, गुरुग्राम, झज्जर, फरीदाबाद, चरखी दादरी, पलवल, मेवात, इन सभी जिलों के ज़्यादातर भागों में हल्की बारिश होने के साथ साथ एक दो स्थानों पर हल्की से मध्यम बारिश होने की संभावनाएं बनी रहेंगी। हालांकि सिरसा के ज़्यादातर भागों में अगले 24 घंटों के दौरान बादल तो दिखाई देंगे, लेकिन बारिश होने की संभावनाएं बहुत ही कम रहेंगी। इसके अलावा एनसीआर दिल्ली की बात करें तो एनसीआर दिल्ली के भी ज़्यादातर भागों में अगले 24 घंटों के दौरान केवल हल्की फुल्की बौछारें या हल्की बारिश होने की संभावना बनी रहेगी। हालांकि राजस्थान की बात करें तो राजस्थान के बीकानेर, गंगानगर, हनुमानगढ़, चूरू, झुंझुनू, जोधपुर, नागौर, इन जिलों के तो ज़्यादातर भागों में बादल दिखाई देंगे, वह हल्की फुल्की बौछारें गिर सकती हैं। लेकिन नागौर, अजमेर, पाली, भीलवाड़ा, बूंदी, कोटा, बारन, झालावाड़, राजसमंद, चित्तौड़गढ़, पाली, इन जिलों के ज़्यादातर भागों में भारी से भारी मूसलाधार बारिश होने की संभावना बनी रहेगी। हालांकि राजस्थान के जो दक्षिणी पूर्वी भाग हैं, उत्तरी पूर्वी भाग है, झुंझुनू, सीकर, जयपुर, दौसा, अलवर, भरतपुर, धौलपुर, करौली और इसके अलावा जालोर, सिरोही, उदयपुर, डूंगरपुर, बांसवाड़ा, प्रतापगढ़, इन जिलों के ज़्यादातर भागों में अगले 24 घंटों के दौरान केवल हल्की बारिश होने के साथ साथ इक्का दुक्का स्थानों पर हल्की से मध्यम बारिश होने की संभावनाएं बनी रहेंगी। इसके अलावा उत्तर प्रदेश की बात करें तो उत्तर प्रदेश के जो मध्य भाग हैं, पीलीभीत, लखीमपुर खीरी, बरेली, बदायूं, शाहजहांपुर, कासगंज, फर्रुखाबाद, एटा, मैनपुरी, कन्नौज, औरैया, इटावा, कानपुर, कानपुर देहात, हमीरपुर, महोबा, झांसी, ललितपुर के साथ साथ फिरोजाबाद, कासगंज, बदायूं, इन जिलों के ज़्यादातर भागों में तो अगले 24 घंटों के दौरान हल्की मध्यम या कुछ भागों में अच्छी तेज भारी बारिश होने की संभावनाएं बनी रहेंगी। हालांकि पश्चिमी उत्तर प्रदेश के जो अन्य भाग हैं, अन्य जिले हैं, सहारनपुर, शामली, बागपत, मेरठ, मुजफ्फरनगर, बिजनौर, मुरादाबाद, रामपुर, गाजियाबाद, गौतम बुद्ध नगर, हापुड़, अमरोहा, संभल, बुलंदशहर, अलीगढ़, मथुरा, इन जिलों के तो ज़्यादातर भागों में हल्की बारिश या एक दो स्थानों पर हल्की से मध्यम बारिश होने की संभावनाएं बनी रहेंगी। हालांकि पूर्वी उत्तर प्रदेश और बिहार के तो ज़्यादातर भागों में अगले 24 घंटों के दौरान बारिश होने की संभावनाएं बहुत ही कम रहेंगी। कुछ भागों में हल्की फुल्की बौछारें या हल्की बारिश हो सकती है। ज़्यादातर भागों में बारिश होने की संभावनाएं कल तो कम रहेंगी, लेकिन 23 जुलाई से पूर्वी उत्तर प्रदेश और बिहार के भी काफ़ी भागों में अच्छी बारिश होने की संभावनाएं बन जाएंगी। और इसी के साथ में पश्चिम बंगाल के भी ज़्यादातर भागों में अगले 24 घंटों के दौरान बारिश होने की संभावनाएं बहुत ही कम रहेंगी। इक्का दुक्का भागों में हल्की मध्यम बारिश हो सकती है। झारखंड की बात करें तो झारखंड के जो उत्तरी भाग है, चतरा, हजारीबाग, गिरिडीह, देवघर, कोडरमा, धनबाद, रामगढ़, बोकारो, इन जिलों के तो ज़्यादातर भागों में हल्की फुल्की बारिश होने की संभावना है। लेकिन झारखंड के जो दक्षिणी भाग है या मध्य दक्षिणी भाग है, लोहरदगा, रांची, गुमला, खूंटी, सरायकेला, पश्चिमी सिंहभूम, पूर्वी सिंहभूम, सिमडेगा और इसी के साथ में साहिबगंज, गोड्डा, दुमका, पाकुड़ इन जिलों के ज़्यादातर भागों में मध्यम तेज बारिश होने की संभावना बनी रहेंगी। उड़ीसा के भी ज़्यादातर भागों में जो खास करके मध्य उत्तरी और मध्य पूर्वी भाग है, इनमें हल्की मध्यम है, कुछ भागों में तेज बारिश होने की संभावना बनी रहेगी। छत्तीसगढ़ की बात करें तो छत्तीसगढ़ के मध्य दक्षिणी भागों में तो केवल हल्की फुल्की बारिश या हल्की बौछारें गिरने की संभावना है, लेकिन छत्तीसगढ़ के जो मध्य उत्तरी भाग है, राजनांदगांव, दुर्ग, बेमतरा, कवर्धा, मुंगेली, बिलासपुर, कोरिया, सूरजपुर, बलरामपुर, सरगुजा, जशपुर, कोरबा, बिलासपुर, जांजगीर चांपा, बालोद बाजार, महासमुंद, रायपुर, इन जिलों के ज़्यादातर भागों में मध्यम से तेज भारी बारिश या कुछ इलाकों में अच्छी तेज बारिश होने की संभावना बनी रहेगी। हालाँकि महाराष्ट्र के मध्य भागों के साथ साथ मराठवाड़ा और विदर्भ के तो ज़्यादातर भागों में अगले 24 घंटों के दौरान केवल हल्की फुल्की बौछारें, हल्की फुल्की बारिश होने की संभावना बनी रहेगी। लेकिन महाराष्ट्र के जो उत्तरी पश्चिमी भाग हैं, पालघर, ठाणे, मुंबई, पुणे, रायगढ़ और इसी के साथ में धुले, नासिक, नंदुरबार, जलगांव, अकोला, अमरावती, कवर्धा, नागपुर, भंडारा, गोंदिया इन जिलों के ज़्यादातर भागों में अगले 24 घंटों के दौरान भी हल्की मध्यम या कुछ इलाकों में अच्छी तेज भारी बारिश होने की संभावना बन रहेगी। गुजरात की बात करें तो गुजरात के तो मध्य दक्षिणी भागों में अगले 24 घंटों के दौरान भारी मूसलाधार बारिश होने की संभावना बन रहेंगी। अहमदाबाद से लगा करके खेड़ा, पंचमहल, दाहोद, छोटा उदयपुर, बड़ोदरा, भरूच, नर्मदा, सूरत, तापी, दंग, नवसारी, बलसाड़, बोटाद, भावनगर इन जिलों के ज़्यादातर भागों में भारी से भारी मूसलाधार बारिश होने की संभावना है। हालाँकि द्वारका से लगा करके पोरबंदर, जामनगर, राजकोट, अमरेली, जूनागढ़, गिर सोमनाथ के साथ साथ साबरकंठा, अरवली, महिसागर, महेसाना, गांधीनगर, पाटन इन जिलों के ज़्यादातर भागों में हल्की मध्यम या कुछ भागों में तेज बारिश होने की संभावना बनी रहेगी। हालाँकि आने वाले कई दिनों तक गुजरात के ज़्यादातर भागों में अच्छी तेज भारी बारिश होने के साथ साथ कुछ इलाकों में या कुछ भागों में भारी मूसलाधार बारिश होने की संभावना बनी रहेगी। इसके अलावा मध्य प्रदेश की बात करें तो अगले 24 घंटों के दौरान मध्य प्रदेश के तो ज़्यादातर भागों में, चाहे पश्चिमी मध्य प्रदेश हो चाहे पूर्वी मध्य प्रदेश हो, ज़्यादातर भागों में अच्छी तेज भारी बारिश होने की संभावना बन रहेंगी। हालाँकि अगले 24 घंटों के दौरान से मध्य प्रदेश के जो मध्य उत्तरी भाग थे, जिनमें काफ़ी लंबे समय से बारिश नहीं हो पा रही थी, उनमें भी कल से बारिश बढ़नी शुरू हो जाएगी और आने वाले दो तीन दिनों के दौरान अच्छी तेज बारिश होने की संभावनाएं बनी रहेंगी, जैसे कि श्योपुर, मुरैना, ग्वालियर, दतिया, भिंड, शिवपुरी, अशोकनगर, गुना, विदिशा, राजगढ़, सागर, दमोह, छतरपुर, टीकमगढ़, छतरपुर, पन्ना, सतना, रीवा, सिंधी, सिंगरौली इन सभी जिलों के ज़्यादातर भागों में हल्की मध्यम व कुछ भागों में अच्छी तेज बारिश होने की संभावनाएं आने वाले कई दिनों तक बनी रहेंगी। तो दोस्तों ये थी आज की मौसम जानकारी। एक नई जानकारी के साथ फिर मिलता है, तब तक के लिए सभी दोस्तों को नमस्कार।